Hello my dear student, welcome to our YouTube channel education jet. Trigonometry की सीरीज चल रही है, एनसीईआरटी के सभी क्वेश्चंस जो है इस चैनल पर आपको मिलेंगे, जो यूपी बोर्ड, cbse बोर्ड सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एमसीक्यू की सीरीज चलेगी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, हर एक कंपटीशन के लिए भी होंगे। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा जो है EXERCISE - 8.2 चल रहा है, जिसके क्वेश्चन नंबर 2 है। इसमें जो है चार पार्ट दिए गए हैं जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस हैं, तो आप लोग ध्यान से इसे देख लें और इसको पहले हम सॉल्व करते हैं, फिर इसका आंसर देखेंगे कि क्या आएगा। तो आप लोग ध्यान से देखें क्वेश्चन को। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा इसका फर्स्ट पार्ट है सेकेंड का, two tan thirty degree upon one plus tan square thirty degree. इसके चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, कौन कौन से? साइन सिक्सटी, ए हमारा साइन सिक्सटी है, बी हमारा कॉस सिक्सटी है, सी हमारा टेन सिक्सटी है और डी हमारा साइन थर्टी है। तो पहले हम इसको फाइंड आउट कर लेते हैं कि इसका एक्चुअल में आंसर क्या आएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ध्यान से देखते हैं इसको। टू टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, ये सबसे पहले हम लोग देखेंगे। तो टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, one upon root three. Table आप लोगों को याद होनी चाहिए। One plus tan square thirty means one upon root three whole square. एक तरीका आप लोग है, जैसे आपको टेन थर्टी की वैल्यू अगर निकालनी है, मैं कंसेप्ट बता दे रहा हूं, तो टेन थीटा होता है sine theta upon cos theta. तो साइन थर्टी भी अगर आपको याद है और कॉस थर्टी भी अगर याद है, तो दोनों को अगर हम डिवाइड कर दें तो हमको टेन थर्टी मिल जाएगी। साइन थर्टी की वैल्यू हमको पता है वन बाई टू होती है, और कॉस थर्टी की वैल्यू हमने बताया था कॉस और साइन क्या होते हैं एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री। कॉम्प्लीमेंट्री मीन्स दोनों का सम 90 होगा। जो कॉस थर्टी की वैल्यू होगी वो साइन किसकी वैल्यू होगी, 60 की, तो रूट थ्री बाई टू। और इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो वन अपॉन टू और ये टू ऊपर चला जाएगा, ये आ गई हमारी, ये कैंसिल आउट हो गई, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई वन अपॉन रूट थ्री। यही तो हमने रखा है टेन थर्टी की वैल्यू यहाँ वन अपॉन रूट थ्री। आप देखिए ध्यान से, टू का वन में मल्टीप्लिकेशन टू अपॉन रूट थ्री, और यहाँ पे क्या हो जाएगा वन प्लस वन रूट थ्री का स्क्वायर थ्री। अब ध्यान से देखिए आप लोग, इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा हमारा आंसर, टू अपॉन रूट थ्री, और इसका एलसीएम जब लेंगे थ्री प्लस वन अपॉन में थ्री। इन दोनों का एलसीएम वन और थ्री का थ्री आ गया, हमने थ्री यहाँ आ गई, वन यहाँ आ गई। अब क्या हो जाएगी value, two upon root three, और इसका जो डिनोमिनेटर है ये ऊपर चला जाएगा और नीचे क्या आ जाएगी, थ्री अपॉन फोर। टू से हमने इसको कैंसिल कर दिया, टू टू जब फोर, तो हमारी वैल्यू क्या आ गई, थ्री टू रूट थ्री। अब हमने आपको एक चीज़ बताया था कि कभी भी डिनोमिनेटर में यानी हर में रूट वाली वैल्यू नहीं होती है, तो हम क्या करेंगे, सेम वैल्यू से रूट वाली से न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो क्या आ जाएगी वैल्यू, थ्री रूट थ्री अपॉन में root three into root three क्या होगा, थ्री हो जाएगा, और टू पहले से ही है, थ्री हो गई। इस थ्री से ये हमारी थ्री कैंसिल हो गई, वैल्यू क्या आ गई, रूट थ्री अपॉन में two. Root three by two हमारे पास चार ऑप्शन है, किसकी वैल्यू होती है, एक तो साइन सिक्सटी दिया है, कॉस सिक्सटी दिया है, टेन सिक्सटी दिया है, तो ये बेसिकली किसकी वैल्यू होती है, ये हमारी होती है साइन सिक्सटी की वैल्यू। जब तक आपको टेबल नहीं याद होगा आप क्वेश्चंस नहीं कर पाओगे। तो इस तरीके से हमारा फर्स्ट पार्ट फिनिश हो गया। अब हम लोग इसका सेकेंड पार्ट देख लेते हैं। सेकेंड पार्ट में क्या है, सेकेंड पार्ट में है one minus tan square forty five upon में one plus tan square forty five. ये एमसीक्यू है, इसके चार ऑप्शंस क्या क्या दे रखे हैं ये भी हम लोग देख लेते हैं। तो पहला ऑप्शन इसका दे रखा है ए जो है टेन नाइन्टी, इसकी वैल्यू टेन नाइन्टी के इक्वल हमको या तो दिखाना होगा, या तो वन आ सकती है, या साइन फोर्टी फाइव या जीरो। तो इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो हमें एग्जैक्ट पता चलेगा, ये एमसीक्यू है, तो इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पे क्या हो जाएगी वैल्यू, वन माइनस टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है, तो one square upon one plus tan forty five की वैल्यू वन, वन स्क्वायर। अब ये क्या हो जाएगी, वन माइनस वन अपॉन में one plus one, one minus one zero, ये वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। जीरो एक आपको ध्यान रखने वाली वैल्यू है, याद रखने वाली चीज है कि जीरो अपॉन अगर एनी वैल्यू हो तो वो जीरो होती है, और एनी वैल्यू अपॉन जीरो हो तो वो क्या होती है, इन्फिनिटी, नॉट डिफाइंड होती है। यानी हम ये कह सकते हैं two upon zero not defined होगी, जीरो अपॉन टू इसकी वैल्यू जीरो होती है। तो ये आपको ध्यान रखनी है। तो ये जीरो आ गई। अब हमारे पास ऑप्शन दिया हुआ है, क्या क्या ऑप्शन है, टेन नाइन्टी, तो टेन नाइन्टी तो जीरो होता नहीं है, नॉट डिफाइंड होता है। इसकी वैल्यू वन, वन तो आ नहीं रही है, जीरो आ रही है। साइन फोर्टी फाइव ये भी नहीं हो सकती क्योंकि उसकी वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन रूट टू होती है।
डी हमारा ऑप्शन दिया है जीरो, तो यानी इसका आंसर जो आ रहा है जीरो आ रहा है, यानी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा हमारा राइट आंसर, इसका डी जीरो हो जाएगा। अब हम लोग आगे देखते हैं। अब इसका थर्ड पार्ट है, कहता है कि sine two A is equal to two sine A is true when A, A means angle, angle A की वैल्यू क्या हो कि ये वैल्यू इसके इक्वल हो। तो हमारे पास ऑप्शन क्या क्या दिए हुए हैं, पहला तो ऑप्शन दे रखा है जीरो, तो सबको हमको क्या करना होगा, इसमें पुट करके चेक करना होगा, इसमें आंसर से हम लोग को चेक करना होगा। थर्टी दिया हुआ है, तीसरा ऑप्शन क्या दिया हुआ है, फोर्टी फाइव दे रखा है, और इसमें फोर्थ ऑप्शन दे रखा है सिक्सटी। तो इन वैल्यूज में से किस वैल्यू के लिए ये लेफ्ट साइड जो है राइट साइड के इक्वल होगा, ये हमको दिखाना है। तो यहां पे ये बेसिकली किसकी वैल्यू दे रखी, ए की वैल्यू। क्या इसमें ए की क्या वैल्यू रख दी जाए जिससे क्या हो जाए, अभी ये क्लियर नहीं है कि क्या वैल्यू है, इनमें से इन वैल्यूज में से किस वैल्यू के लिए ये जो है left side right side equal होंगे। अब हम पहले ए की वैल्यू जीरो रखते हैं, तो साइन टू इंटू ए की वैल्यू हमने जीरो रख दिया, तो क्या बेसिकली आ जाएगी, sine two into zero means zero, sine zero degree की वैल्यू जीरो ही होती है। यहां पे हमने क्या किया, ये एल एच एस रखा लेफ्ट हैंड साइड में, बाएं साइड में रखा, अब राइट साइड रखते हैं यही चीज आर एच एस में। टू साइन ए की वैल्यू हम क्या रखते हैं यहाँ पे, जीरो रखते हैं। अब टू इंटू साइन जीरो की वैल्यू जीरो, ये क्या आ गई, जीरो आ गई। जब यहाँ लेफ्ट साइड और राइट साइड क्या आ रहे हैं, जीरो आ रहे हैं, किस वैल्यू पे इक्वल आ रहे हैं, ए की वैल्यू जीरो पे। तो हमें आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं होगा, पहला ही ऑप्शन इसका जो हो जाएगा यही राइट हो जाएगा। ठीक है, तो आगे चेक करने की कोई नीड पड़ेगी नहीं, क्योंकि एक ही इसमें से आंसर सही होना है। अब हम लोग आगे देख लेते हैं। अब हम लोग क्वेश्चन सेकंड का लास्ट पार्ट फोर्थ पार्ट देख लेते हैं। इसमें क्या दे रखा है कि two tan thirty degree upon one minus tan square thirty degree. तो इसमें ऑप्शन क्या दे रखे हैं, इसकी वैल्यू जो है जब हम फाइंड आउट करेंगे तो या तो कॉस सिक्सटी के इक्वल आएगी, या साइन सिक्सटी के इक्वल आएगी, या टेन सिक्सटी के इक्वल आएगी, या साइन थर्टी के इक्वल आएगी। यानी इसकी वैल्यू जो है अगर देखा जाए तो हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कॉस सिक्सटी के या तो इक्वल आएगी, तो पहले हम इसको फाइंड आउट कर लेते हैं कि एग्जैक्ट इसकी वैल्यू आएगी क्या। तो हम सॉल्व करते हैं, तो टू इंटू टेन थर्टी की वैल्यू हम यहाँ पे रख देंगे, टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन रूट थ्री, और यहाँ पे वन माइनस स्क्वायर है तो रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। अब ध्यान से देखिए, टू का वन में मल्टीप्लीकेशन यानी टू रूट थ्री, ये हो गया। यहाँ पे क्या हो जाएगी value, one minus one upon root three का स्क्वायर। यह क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूट होता है ना, जैसे अगर ऐसे दिया हुआ होता है होल स्क्वायर तो यहाँ ए पे अलग स्क्वायर, बी पे अलग स्क्वायर, इस तरीके से। तो यहाँ पे वन पे स्क्वायर और रूट थ्री पे स्क्वायर, थ्री आ गई वैल्यू। अब इसमें हम एलसीएम निकाल के सॉल्व कर लेते हैं, तो टू रूट थ्री, अब क्या हो जाएगा, एलसीएम इनका थ्री हो गया और थ्री का यहाँ आ गया, तो थ्री माइनस वन। अब इसको सॉल्व करते हैं, क्या आ जाएगा, two upon root three into three जो है ये ऊपर चली गई और थ्री माइनस वन टू नीचे आ गई, ये कैंसिल हो गई। अब ध्यान से देखिए, थ्री अपॉन रूट थ्री, हमने बताया था ना डिनोमिनेटर में हर में कभी भी रूट वाली वैल्यू नहीं होती, इसीलिए हम क्या करते हैं सेम वैल्यू से इसको बोलते हैं परमीकरण, हिंदी में परमीकरण और इंग्लिश में बोलते हैं रेशनलाइजेशन, हम कर देते हैं इसका रूट थ्री, इसको रेशनलाइजेशन बोलते हैं। तो थ्री का तो यानी थ्री रूट थ्री और root three into root three means root three का स्क्वायर यानी थ्री आ गया, ये हमारी वैल्यू कैंसिल हो गई। अब ध्यान से देखिए आंसर में मैच कराइए, cos sixty root three cos sixty के इक्वल होती है, नहीं होती। इसके बाद फिर ध्यान से देखेंगे साइन सिक्सटी की इक्वल होती है, नहीं होती है। आंसर जो आया इसका क्या आया, रूट थ्री आया है ना, तो इसमें अब ध्यान से देखना, तो ये क्या होता है, रूट थ्री टेन सिक्सटी के इक्वल होती है, तो रूट थ्री टेन सिक्सटी के इक्वल होती है, यानी हम इसके प्लेस पे टेन सिक्सटी लिख सकते हैं। हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा सेकेंड पार्ट भी फिनिश हो गया। Thanks for watching this video. Channel को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि मैं इसी तरीके से आप लोगों के लिए वीडियोस लेकर आता रहूं।